बच्चो अब हम लगू उतर्य प्रश्न डिस्कस करेंगे जो लगू उतर्य प्रश्न है वो दो मार्क्स के होते हैं दो या तीन मार्क्स के तो उसमें हमें पूछा जाते हैं जादतर questions होते हैं कि ऐसा क्यूं होता है ठीक है? ऐसा होने की वज़ा दीजे या फिर कारण बताईए या फिर पूछा जाते हैं कि ये चीज़ क्या है एक उधारण से बताईए या फिर तुम्हारे 10th क्लास में कुछ समीकरण आई हैं तो तुमसे समीकरण भी पूछे जा सकते हैं तो इसके लिए हमें सारे बहुती इजी क्वेशन होते हैं क्योंकि इसमें दिमाग नहीं लगाना ये सब लिखा होता है एक बार हम जो थोड़े से मुश्किल क्वेशन है वो डिसकरण करते हैं तो सबसे पहला प्रश्ण है कि कुछ अभी क्रिया हैं दी हुई हैं इनके समीकरणों को पूरा करना है तो सबसे पहला है कि आईरन और वाटर क्या बनाएगा जो आईरन है जब उसमें पानी लग जाता है तो जंग बन जाती है ना और जंग का फॉर्मुला क्या होता है एफ़ी थ्री ओफोर ठीक है और इसके साथ क्या निकलेगा हाइडोजन गैस निकलेगी समझ में आ गया जब भी आईरन और वाटर रियाक्ट करेंगे तो क्या बनाएंगे फ़ी थ्री ओफोर प्लस एच टू इसके बाद दूसरा क्वेशन है कि जब कैल्शम और वाटर मिलेंगे तो क्या बनाएंगे यह तो हम प्वेशन वर में भी देख चुके हैं कि जो कैल्शम है वो क्या होता है उच गल्नांख वाला योगिक बनाता है और जल में विले होता है तो यह जल में विले है तो यह क्या बनाएगा कैल्शम हाइड्रोकसाइड ठीक है है potassium और water तो जब भी potassium और water मिलेंगे तो वह बनाएंगे potassium hydroxide plus hydrogen ठीक है इसके बाद next question है कि जब धातूं की अभीक्रिया खने जमलों के साथ कराई जाती है तो क्या होता है hydrogen gas निकलती है लेकिन जब धातूं की अभीक्रिया कुछ धातूं होते हैं जैसे manganese और magnesium इन धातूं की अभीक्रिया अगर HNO3 के साथ कराई जाए nitric acid के साथ कराई जाए तो hydrogen gas नहीं निकलती है ऐसा क्यूं होता है तो यह तुम्हारी एक worksheet में था यह तुम्हारी जो worksheet थी उसमें था कि जब धातूं की nitric अमल के साथ अभीक्रिया कराई जाएगी तो hydrogen gas उपसर्जत नहीं होगी ऐसा क्यूं होगा क्योंकि यह जो nitric अमल है यह क्या है प्रबल ऑक्सिकारिक होता है ठीक है यह ऑक्सिकरन कराता है तो इससे क्या होता है जो भी hydrogen जैसे हर और अमलों में hydrogen gas निकल रही थी ऐसे ही इसमें भी जब hydrogen gas निकलेगी तो क्या करेगा वो फटाफट उसको oxy-credit कर देगा और जल में परिवर्टित कर देगा तो जो भी hydrogen gas होगी उसको जल में परिवर्टित कर देगा oxygen मिला के ठीक है इसी लिए हमें दिखेगा कि water निकल रहा है लेकिन hydrogen gas नहीं निकल रही क्योंकि यह क्या होता है कि बहुत ही प्रबल ऑक्सिकारक होता है यह oxygen जोड देता है किसी भी चीज में तो यह hydrogen निकलते उसमें oxygen जोड के पानी बना देगा ठीक है और खुद क्या बना देगा खुद ऑक्साइड में converted हो जाएगा और ऐसा कौन से धातू के साथ होता है magnesium के साथ और manganese के साथ ठीक है तो तुम इस वाली वर्कशीट से यह लिख ले ना इसके बाद next question है कि आपको एक हतोड़ा एक battery एक bulb एक तार एक switch दिया गया है इसका प्रयोग करके हमें बताना है कि धातू और अधातू कौन कौन से है ठीक है उनमें विबेद करना है तो कौन से धातू है और कौन से अधातू है तो जब हमने फर्स वर्कशीट देखी थी तो उसमें देखा था कि जो धातू होते हैं वो क्या होते हैं सू चालक होते हैं विद्यूत के भी उश्मा के भी और जो अधातू होते हैं वो क्या होते हैं हू चालक होते हैं तो हमें एक डाइग्राम भी दिया गया था ये बहुते गुंडर में हमने पढ़ा था ना चालक ठीक है जो चीजे हैं वो कैसी हैं इसके बाद एक switch लगा देंगे ठीक है ताकि वो हमेशा जलता ना रहे हमारी सारी बैटरी फुक न जाए इसके बाद तार से इसको जोड़ देंगे और एक वो लगा देंगे और यहां पे कभी धातू रखेंगे तो क्या होगा बल्ब जल ज नहीं होगा तो चालक्ता होगी और बल्ब जल जायेगा जब धातू होगा तो चालकता नहीं होगी इसलिए बल्ब नहीं जलेका इसलिए पता कर सकते हैं कि कौँन सा धातू है और कौन सा अ धातू है इसके बाद next question पूछा है कि धातूओं और अधाथो में विबेधन तब यह जो परिक्षन हैं, यह कितने काम के हैं, इससे हम धातू अर धातू पता लगा सकते हैं या नहीं अच्छे से, तो इसके लिए हमें देखना पड़ेगा अपवाद, तो वैसे तो यह आकलन जो हैं, वो काम के हैं, लेकिन इसमें कुछ अपवाद होते हैं, जो हमें ध् ग्रेफाइट के लिए जो ग्रेफाइट है वो सूच राव होता है तो जब भी हम चालगता से परिक्षन करेंगे विभेद करेंगे धादू और अधादू में है तो हमें यह अपवाद ध्यान में रखने है तो थी क्यों है इसके बाद नेक्स क्वेशन है किुबए धर्मी ऑ एसे धातू, औकसाइट, जो अमल और शार दोनों से अब इक्रिया करते हैं और क्या बनाते हैं, जैसे जीनक औकसाइट और एलुमीनियूं ऑकसाइट और इसके जो यह है, रियाक्शन है, ठीक है? इसके बाद तोमें नेक्स ग्वेशन दिया हुा है की कारण बताईए ये जो कारण है ये सारे तुमारी वरकशीट में दिये हुए है इन्हें डून डून के खुद लिखेंगे इसके बाद सिक्स्थ क्वेशन है कुछ धातू दिये हुए है तुमें और इस तरफ धातू दिये हुए है और इस तरफ धातू ऑक्साइड दिये हुए है, हमें बताना है कि zinc, magnesium और copper के धात्विक ऑक्साइडों को निम्द धातूं के साथ गरम किया जाए तो क्या होगा, तो ये बहुत इजी है, कि हम सक्रियता की शेनी देखेंगे सबसे पहले, जब भी ऐसे question आते हैं, तो हम सक्रिय यहां पे है, zinc है यहां पे, दूसरा क्या है हमारे पास, magnesium और तीसरा क्या है, copper, तो सबसे जादा अभी क्रियाशील क्या है, magnesium, उसके बाद क्या है, zinc और उसके बाद क्या है, copper, मतलब zinc और copper को, जो है, magnesium हटा देगा, इसको जो है, विस्थापित कर देगा, जो zinc है, वो copper को व क्रियाशील है वो इन दोनों का कुछ नहीं कर पाएगा तो अब हम क्वेश्चन देखते हैं तो हम यहां पर लिख लेते हैं मेगनीशियम सबसे जादा फिर जिंक और उसके बाद कॉपर तो तुम्हें हमेशा हर क्वेश्चन में याद रखने हैं कि जो कॉपर होगा वह में तो हटाने की जरूरत है नहीं जब मेगनीशियम और मेगनीशियम उकसाइड होगा तब भी जरूरत नहीं है और कॉपर भी कॉपर उकसाइड में से कॉपर को क्या हटाएगा है ना लेकिन जिंक क्या मेगनीशियम उकसाइड को हटा सकता है जिंक मेगनीशियम तो यह नहीं हटा सकता, कुछ भी नहीं होगा, लेकिन अगर जिंक copper oxide के साथ अभी क्रिया करेगा, तो यह copper को हटा देगा, क्यूंकि zinc copper से जादा भी क्रियाशील है, तो यहाँ पे वो copper को विस्थापित कर देगा, जो magnesium है वो zinc को भी हटा देगा, और copper को भी हटा देगा, ले जादा भी क्रियाशील है, तो वो विस्थापित कर सकता है, अगर कम अभी क्रियाशील है, तो वो विस्थापित नहीं कर सकता, तो जो copper है, वो सबसे कम अभी क्रियाशील है, तो वो किसी को विस्थापित नहीं कर सकता, जो magnesium है, वो सबसे जादा भी क्रियाशील है, तो वो इन दोनों को विस्थापित कर देगा लेकिन जो zinc है वो copper को विस्थापित कर सकता है zinc को विस्थापित नहीं कर सकता तो तुम्हें जो question पूछा था कि zinc, magnesium और copper के धात्विक oxido को अगर इन धात्वों के साथ गरम किया जाए तो क्या होगा किस में विस्थापित होगा किस में नहीं होगा तो ये तुम लिख सकते हो कि किस में विस्थापित होगा किस में नहीं होगा तो ये सब आप देख सकते हैं इसके बाद aluminium में ऐसा कौन सा गुन है जिसके कारण ये भी आप देख सकते हैं इससे next question ये देखते है हम जब एक धातू X ये धातू है इसको ठंडे जल के साथ गरम मतलब अभी क्रिया कराई गई तो क्या हुआ इसने शारिय लवन बनाया हमें पता है कि जो धातू है वो क्या बनाते है शारिय लवन बनाते हैं पहले हमने questions में भी किया था हमें क्या करना है इसका आवनिक सुत्र हमें दिया हुआ है XOH ठीक है तो जो X है उसने क्या किया जल के साथ अभी क्रिया की और क्या बना दिया XOH इसके बाद जब इससे ग्यास भी निकली XOH प्लस हाइडोजन मतलब जो भी ग्यास है X क्या है XOH क्या है और ग्यास क्या है तो हम इसको असानी से बता सकते हैं कि जो ऐसा धातू है जो ग्यास पकड़ लेता है हमने ऐसे दो धातू पड़े थे जिनको उसमें रखा जाता है क्यारो सीन में रखा जाता है क्योंकि वो क्या करते हैं आग पकड़ लेते हैं, है नट को कि शाइं होतो हैं और ये हवा के साथ भी आग पकड़ लेते हैं तो इसमें क्या सकता है sodium, जो potassium है, जो calcium है, ये सब आ सकता है, ठीक है, तो जब हम इस question का answer करने जाएंगे तो हम क्या लिखेंगे, या तो हम लिखेंगे कि X जो है, वो क्या है NA है, ठीक है जो Y है, वो क्या है NAOH है ना, और Z क्या है hydrogen तो हम ये लिख सकते हैं, ये इसका बिल्कुल सही answer होगा, आप NA की जगा, दोनों जगा, यहाँ पे और यहाँ पे K भी लिख सकते हैं, ठीक है potassium और sodium दोनों ही क्या होते हैं ठंडे जल के साथ अभी क्रिया करते हैं और क्या होता है, एक oxide बनाते हैं, जो शार ये है sodium oxide या फिर potassium oxide और इसको जब हम जलाएंगे इसके साथ एक hydrogen gas निकलेगी एक gas निकलेगी जिसको जलाएंगे तो वो आप पकड़ लेगी ठीक है, तो वो कौन सी gas है, hydrogen तो ये इसका answer है इसके बाद next question है कि तुम्हें एक सरचना दी हुई है तो ध्यान से देखेंगे सब बच्चे तुम्हें ये सरचना दी हुई है चोपी से और तुम्हें पूछा गया है सबसे पहले रसाइनिक सूत्र लिखो तो रसाइनिक सूत्र लिखने के लिए तुम्हारे पास रसाइनिक सूत्र में बस जो जो चीजें कौन सा है धातू है एन ए और धातू है ओ इसके बाद इसमें रिर्णायन कौन सा है जो रिर्णायन है वो कौन सा होगा जिसके पास कमी होगी है ना जो इलेक्ट्रॉन लेगा तो वो है ओ टू माइनस इसके बाद धनायन कौन सा होगा धनायन वो होगा जिसके पास एक्स्ट्र रहुंगे हैं ना जो धातू होगे वही धनायन होगे हैं ना तो धात ये जो है वह एक एक electron दे रहा है हमने देखा इसमें na जो है वो एक electron दे रहा है और ये वाला na भी electron दे रहा है और ये जो oxygen है इसके पास दो electron की कमी है तो रिन आयन होगा o2- और धान आयन होगा na plus ठीक है बच्चो अभी हम जो देर गूतरीय प्रश्न है वो हम करेंगे थोड़ी देर में